मार्केट में अभी भी अप ट्रेंड बरकरार है और देखिए ज़बरदस्त मूवमेंट चल रहा है और आज हमने एक्सपेक्टेशन इसी के बेसिस पे हमने कॉल लिया था, उसको पाँच मिनट के चार्ट पे दिखाऊँगा आपको कि क्यों उसमें हमें लॉस हुआ और उसको लॉस को हमने रिकवर भी कर लिया। और आने वाले वीडियोस में आपको बताऊँगा, क्योंकि देखिए यहाँ से वापस से तेज मूवमेंट आ गया तो उसको हमने रिकवर भी कर लिया। क्या लॉजिक था उसका पूरा एक्सप्लेनेशन वहाँ पे मिलेगा आपको, लेकिन इस चीज़ को समझिए आप, ये चीज़ मैं आपको बार बार क्यों बता रहा हूँ, इससे मुझे क्या फ़ायदा, इससे मुझे कोई फ़ायदा नहीं है दोस्तों, आप लोगों को फ़ायदा है, इस चीज़ को आप समझिए ना। आप देखिए, आप इस चीज़ को समझिए, यहाँ पे देखिए ये जो ब्रेकआउट हुआ है, यहाँ पे हमने इससे पहले यहीं पे आपको फ्यूचर बाय करने के लिए, ऑप्शन सेल करने के लिए, फिर नेकेड ऑप्शन बाय करने के लिए क्यों बोला, उसके बाद आप मूवमेंट देखिए क्या मूवमेंट मिल रहा है। तो ये सब एनालिसिस आपको समझनी पड़ती है। मार्केट में इतना ज़बरदस्त मूवमेंट आ रहा है, इसमें अगर आप इसको कैप्चर नहीं करेंगे तो फिर क्या करेंगे आप। तो इस चीज़ को आप समझिए, इस चीज़ को आप लॉजिक को समझिए कि क्यों कहा जाता है। देखिए अच्छे अच्छे लोगों की इसमें हालत ख़राब हो जाती है कि ये मार्केट क्यों नहीं रुक रहा है, लेकिन नहीं रुकता है, मार्केट ऐसा ही होता है दोस्तों। इसीलिए मैंने आपको क्या फॉर्मूला बताया है कि आपको जब तक ट्वेंटी ई एम ए के नीचे क्लोजिंग, देखिए आज कितना खूबसूरत तरीके से ट्वेंटी ई एम ए पे सपोर्ट लिया है, ये ट्वेंटी ई एम ए को चूमा और फिर वापस निकल गया। तो ये कोई इंडिकेटर बेस्ड ट्रेडिंग नहीं है दोस्तों। हमने क्या किया है, एक अकुमुलेशन को पकड़ा है। हमने यहाँ पे कुछ बायर्स थे, यहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग बाइंग किए, उसको हमने पकड़ लिया, बायर्स के साथ हम यहाँ पे बैठ गए। अब ये जब जहाँ तक ये बाय, क्योंकि देखिए बायर्स या सेलर्स कई बार स्ट्रॉन्ग होते हैं, कई बार वीक होते हैं, वो कैसे पता चलेगा? वो पैटर्न का जो टारगेट है वो तो मिलेगा ही, उसके अलावा जो मूवमेंट है ना ये कंटिन्यू कब तक रहेगा, जब तक कंटिन्यू रहेगा तो करेंगे। ये मोमेंटम जब डाउन हो जाएगा ना तब हम इसमें से एग्जिट का प्लान करेंगे। भले हमने हीरो zero trade में लॉस किया, लेकिन फिर हमने दूसरे कॉल में कवर कर लिया, लेकिन हम पुट बाइंग का प्लान यहाँ पे नहीं करेंगे। पुट बाय अगर यहाँ पे ब्रेकडाउन पे किए होते, ये देखिए, क्योंकि यहाँ पे देखिए पैटर्न का फॉर्मेशन भी था, तो अगर यहाँ पे पुट बाइंग किए होते तो आप फंस जाते। इसीलिए ऐसा बोलता हूँ कि stay with the trend until it bends, क्योंकि देखिए जब तक कोई ट्रेंड है ना ये कंटिन्यू रहेगा ना, आप इसके अगेंस्ट में ट्रेड लेंगे फंस जाएँगे। आज तो हमने साथ में ट्रेड लिया फिर भी फंस गए, लेकिन कई बार क्या होता है कि हम ट्रेंड के अगेंस्ट में भी ट्रेड लेते हैं और उसमें हमें कुछ प्रॉफिट होता है, लेकिन लॉस बड़ा हो जाता है। आज हमने लॉस को थोड़ा सा ही रखा और फिर वापस उसको रिकवर भी कर लिया। तो आपको ट्रेंड इतना अच्छा फ्रेंड रहता है, आपको उसको समझने की ज़रूरत होती है और कैसे ट्रेंड को पकड़ना है पूरा ये ट्रेंड को मैंने आपको पकड़ के बताया। भविष्य में इस प्रकार के और भी ट्रेंड मिलेंगे। अब ये जहाँ पे बेंट होगा वही मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, इसी चैनल पे बताऊंगा, आप इसका भरोसा रखिए। अब देखते हैं कि अब क्या होने वाले, आने वाले दिनों में क्या हो सकता है। तो हमारा जो व्यू है अभी तक ये बुलिश है, जब तक ये ऊपर जाते जाएगा हम लोग इसको कुछ छेड़छाड़ नहीं करेंगे, हम सपोर्ट पे बाय करने का कोशिश करेंगे। हो सकता है कि आज स्टॉप लॉस हिट होगा, स्टॉप लॉस हिट होगा, कुछ लॉसेस होंगे, लेकिन जो हम निफ्टी के पाँच मिनट के चार्ट को समझिए। देखिए हमारा जो ट्रेड था ना, यहाँ पे देखिए एक रेंज बना लिया था, तो हमारा एक्सपेक्टेशन ये था कि यहाँ पे अभी रेंज बना लिया तो अभी एक्सपायरी का डे है और कल के दिन में छुट्टी भी है, तो ये क्या करेगा कि एक मूवमेंट दे देगा ऊपर की तरफ। तो इसी बेसिस पे हमने ये सपोर्ट एरिया पे कॉल बाय किया दोस्तों। लेकिन देखिए हीरो zero trade में भी होता है कि एक ये मूवमेंट आ गया ना, इसी में हमारा लॉस हो गया और हमने एग्जिट कर दिया। लेकिन उसके बाद फिर हमने क्या देखा कि क्योंकि हमारा व्यू ये था कि ज़्यादा से ज़्यादा ये थोड़ा ज़्यादा नीचे नहीं जाएगा, लेकिन ये देखिए इसमें होता ये है ना कि अगर आप hero zero trade expiry के दिन में लेते हैं, एक घंटे के अंदर में मूवमेंट नहीं आता है तो वो उसको ख़त्म करना पड़ता है ना, तो फिर आपको फिर प्रॉब्लम होगी। इसलिए उसमें हमने एग्जिट करके वापस से यहाँ पे जब पैटर्न बनने लगा तो नेक्स्ट वीक का एक्सपायरी का ट्रेड लिया और आपके साथ वो शेयर भी किया है। अगर हो सके तो मैं आपको भविष्य में भी शेयर कर दूंगा। उसके बाद ये जो मूवमेंट आया ना, जिस मूवमेंट का एक्सपेक्टेशन हमने किया था यहाँ पे ना, वो वाला मूवमेंट हमें यहाँ पे मिला। banknifty में से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मूवमेंट मिला है और निफ्टी में कितना ज़बरदस्त मूवमेंट आया है। banknifty में यही एक्सपेक्टेशन निफ्टी banknifty दोनों में था, लेकिन निफ्टी में थोड़ा सा डिप आ गया, banknifty यहीं पे खड़ा हो गया, इसमें डिप नहीं आया। उसके बाद देखिए फॉर्मूला वही है, यहाँ पे भी कोई पैटर्न बनाया, इसका ब्रेकआउट हुआ। अब मार्केट ब्रेकआउट के बाद निकला है तो फॉर्मूला को तो वही फॉलो करना है ना, नाइन ई एम ए के पास ऐड करना है, ट्वेंटी ई एम ए का स्टॉप लॉस रखना है। यहाँ से banknifty में जो ट्रेड बना वो डायरेक्ट अभी तक कोई एग्जिट नहीं दिया है और स्ट्रेट मूव एक्सपायरी के दिन मिला है। तो यही मूव के एक्सपेक्टेशन में हमने hero zero trade लिया था निफ्टी banknifty दोनों में, लेकिन थोड़ा सा डिप आ गया, कोई दिक्कत नहीं है, आने वाले दिनों में फिर से उसमें हम एक बड़ा प्रॉफिट बना लेंगे। लेकिन इस चीज़ को आप समझ जाएंगे तो आपको आने वाले दिनों में काफ़ी आसानी होगा मार्केट में ट्रेड करने में।